चार अगस्त वर्ष पंद्रह सौ बाईस में राणा उदय सिंह का जन्म राजस्थान के चित्तौड़गढ़ दुर्ग में हुआ। वे मेवाड़ साम्राज्य के राजपूत राजवंश के राजा थे। राणा उदय सिंह राणा सांगा और रानी कर्णावती के पुत्र थे। उदय सिंह की धाई पन्ना धाई ने उदय सिंह को बचाने के लिए अपने पुत्र चंदन का बलिदान दिया था ताकि मेवाड़ का भविष्य सुरक्षित रह सके। इसलिए मातृभूमि के प्रति पुत्र के प्राणों का बलिदान देने के लिए इतिहास में पन्ना धाई को उच्च स्थान प्राप्त है। पंद्रह सौ चालीस में कुंभलगढ़ में उदय सिंह का राज तिलक किया गया और मेवाड़ का राणा बनाया गया। उदय सिंह ने अपनी नई राजधानी उदयपुर शहर का निर्माण किया। इतिहास के सबसे बड़े शूरवीरों में एक महाराणा प्रताप इन्हीं के पुत्र थे, जिनका नाम इतिहास में वीरता, शौर्य, त्याग, पराक्रम और दृढ़ प्रण के लिए अमर है। अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर में महाराणा प्रताप के नेतृत्व में लड़े गए ऐतिहासिक हल्दीघाटी युद्ध में उन्होंने अकबर के मुख्य और प्रिय सेनानायकों में से एक बहलोल खान को उसके घोड़े सहित दो टुकड़ों में छिन्न भिन्न कर दिया।